नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपका अपने YouTube channel exam update with करो यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों जी, आप चैनल पर पहली बार है, ये वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही साथ बेल आइकन को भी ऑन कर लेना, जिससे कि हमारी कोई नया वीडियो है तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। इस वीडियो में छह महत्वपूर्ण सूचना के बारे में जानेंगे। चलिए तो दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। NEET छात्रों के लिए अच्छी खबर, MBBS की 550 और पीजी की 70 सीटें बढ़ने के आसार। NEET MBBS सीट्स शैक्षणिक सत्र 2025-26 के लिए तमिलनाडु में MBBS की सीटों में बम्पर इजाफा हो सकता है। राज्य के स्वास्थ्य विभाग ने 2021 में शुरू किए गए 11 मेडिकल कॉलेजों में से प्रत्येक में 50 स्नातक सीटें बढ़ाने के लिए नेशनल मेडिकल कमीशन एनएमसी से मंजूरी मांगी है। NEET 2025 परीक्षा की तैयारी में जुटे छात्रों के लिए अच्छी खबर है। शैक्षणिक सत्र 2025-26 के लिए तमिलनाडु में MBBS की सीटों में बम्पर इजाफा हो सकता है। राज्य के स्वास्थ्य विभाग ने 2021 में शुरू किए गए 11 मेडिकल कॉलेजों में से प्रत्येक में 50 स्नातक सीटें बढ़ाने के लिए नेशनल मेडिकल कमीशन एनएमसी से मंजूरी मांगी है। अगर इन मेडिकल कॉलेजों को सीटें बढ़ाने की इजाजत मिलती है तो तमिलनाडु में सत्र 2025-26 में एडमिशन के लिए उपलब्ध सीटें बढ़कर 5600 हो जाएंगी, यानी 36 सरकारी मेडिकल कॉलेजों में MBBS की 550 सीटों का इजाफा होगा। टाइम्स ऑफ इंडिया की खबर के मुताबिक मेडिकल एजुकेशन के डायरेक्टर डॉ जे संगुमनी ने कहा कि सीटों बढ़ने से ज्यादा छात्र कम फीस में मेडिकल की पढ़ाई कर सकेंगे। उन्होंने कहा, तमिलनाडु उन राज्यों में से है जहां सबसे अधिक संख्या में मेडिकल कॉलेज हैं। हर जिले में एक नया मेडिकल कॉलेज खोलने की नीति के साथ हमने सुनिश्चित किया है कि सरकारी कॉलेज निजी और स्व वित्त पोषित मेडिकल कॉलेजों के बराबर हों। राज्य के 76 मेडिकल कॉलेजों में से स्वास्थ्य विभाग 36 चलाता है, जबकि केके नगर में ईएसआईसी मेडिकल कॉलेज और मदुरई में एम्स मिलकर 200 सीटें ऑफर करते हैं। शेष 38 स्ववित्त पोषित कॉलेज निजी विश्वविद्यालय और डीम्ड विश्वविद्यालय हैं। छह कलेक्टरों को नए मेडिकल कॉलेजों के लिए अपने जिलों में जमीन की पहचान करने के लिए कहा गया है। स्वास्थ्य विभाग के एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा, प्रक्रिया जारी है। एक बार भूमि की पहचान हो जाने और स्वास्थ्य विभाग को ट्रांसफर हो जाने के बाद हम अनुमति के लिए एनआईएमसी में आवेदन कर सकते हैं। तमिलनाडु ने 23 विभिन्न कोर्सेज के लिए 13 मेडिकल कॉलेजों में 70 मेडिकल पीजी सीटें शुरू करने की अनुमति भी मांगी है। ये सीटें लगभग सभी स्पेशलाइजेशन वाली होंगी। सबसे अधिक मांग एनेस्थीसिया और स्त्री रोग के लिए है। इसके बाद बाल रोग में चार सीटें हैं। डॉ संगुमनी ने कहा, हमने इनमें से प्रत्येक स्ट्रीम में छह सीटों की मांग की है। NEET 2025 में दिखाई देंगे कई सुधार। supreme court में आएगी कमेटी की रिपोर्ट। supreme court ने NEET यूजी परीक्षा संबंधी सुधारों पर रिपोर्ट दाखिल करने के लिए केंद्र द्वारा नियुक्त सात सदस्यीय विशेषज्ञ समिति को दी गई समय सीमा सोमवार को दो सप्ताह के लिए बढ़ा दी। सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कोर्ट से इसका अनुरोध किया था। NEET 2024 के विवादों में आने के बाद supreme court के निर्देश पर केंद्र सरकार ने मेडिकल प्रवेश परीक्षा के तौर तरीकों में सुधार के लिए पूर्व इसरो चीफ डॉ के राधाकृष्णन की अध्यक्षता में सात सदस्यीय कमेटी बनाई थी। परीक्षा में सुधार को लेकर मायगॉव पोर्टल के जरिए लोगों के सैंतीस हजार से ज्यादा प्रतिक्रियाएं मिली हैं, जिनमें छात्र, अभिभावक और शिक्षा क्षेत्र के अन्य लोगों के सुझाव भी शामिल हैं। इसके अलावा इस क्षेत्र के जानकारों से भी सलाह ली गई है। कट ऑफ कम करने के लिए अहमदाबाद इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के जूनियर डॉक्टर्स नेटवर्क ने NEET यूजी कट ऑफ अंकों में कमी की मांग की है, क्योंकि देश भर में कई मेडिकल कोर्स की सीटें खाली हैं। केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान को संबोधित एक पत्र में एसोसिएशन ने कहा कि MBBS प्रवेश के लिए काउंसलिंग के तीन दौर पूरे हो चुके हैं। हालांकि देश भर के विभिन्न मेडिकल कॉलेजों में काफी संख्या में सीटें खाली हैं। एसोसिएशन ने सुझाव दिया कि NEET यूजी कट ऑफ अंकों को 10 परसेंट से 20 परसेंट तक कम किया जाना चाहिए। स टी डी एस ने NEET यूजी 2024 M C C M C dot nic dot in पर स्ट्रे राउंड के लिए चॉइस लॉकिंग शुरू करेगा। NEET यूजी 2024 stray round NEET UG counselling schedule के अनुसार 2024 के लिए सीट आवंटन परिणाम 26 से 28 अक्टूबर तक आवंटन की प्रक्रिया के बाद 29 अक्टूबर को घोषित किए जाएंगे। ए NEET यूजी 2024 stray round medical counselling committee MCC आज 25 अक्टूबर को NEET यूजी stray vacancy round 2024 के लिए चॉइस लॉकिंग सुविधा शुरू करेगी। उम्मीदवारों को 26 अक्टूबर को सुबह 8 बजे तक वरीयता क्रम में विकल्प भरने और अपने विकल्पों को लॉक करना होगा। जिन मेडिकल उम्मीदवारों को कोई कॉलेज नहीं मिला है, उनके पास मेडिकल सीट पाने का आखिरी मौका है। योग्य उम्मीदवारों को NEET यूजी स्ट्रे राउंड के लिए M C C dot N I C dot in पर पंजीकरण और चॉइस लॉक करना होगा। MBBS और BDS पाठ्यक्रमों में प्रवेश के लिए इस साल NEET काउंसलिंग का यह आखिरी दौर होने की संभावना है। एमसीसी के अनुसार स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए एक हज़ार एक सौ चौवालीस सीटें खाली हैं। NEET यूजी काउंसलिंग शेड्यूल के अनुसार 2024 के लिए सीट आवंटन परिणाम 26 से 28 अक्टूबर तक आवंटन की प्रक्रिया के बाद इन उनतीस अक्टूबर को घोषित किए जाएंगे। उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे अंतिम परिणाम घोषित होने के बाद ही आवंटित कॉलेज या संस्थान से संपर्क करें और एमसीसी वेबसाइट से आवंटन पत्र डाउनलोड करने के बाद ही संपर्क करें। यदि कोई अभ्यर्थी समिति द्वारा दी गई सीट स्वीकार नहीं करता है तो उसे अगले सत्र के लिए NEET परीक्षा से वंचित कर दिया जाएगा।
समिति अभ्यर्थी द्वारा जमा की गई फीस भी जब्त कर लेगी। सभी सरकारी मेडिकल और डेंटल कॉलेजों में 15% सीटों और डीम्ड और केंद्रीय विश्वविद्यालयों ईएसआईसी, एएफएमसी, एम्स और जेआईपीएमआईआर सीटों में 100% सीटों पर प्रवेश के लिए MCC NEET Counselling 2024 स्त्रे राउंड परिणाम घोषित किया जाएगा। किसी भी तकनीकी पूछताछ के मामले में संस्थान सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे के बीच निम्नलिखित संपर्क नंबरों पर एमसीसी से संपर्क कर सकता है। तो ग्यारह six nine two two seven four point three, six nine two two six four seven, six nine two two seven four nine और six nine two two seven two three. Tamil Nadu NEET UG counselling 2024 रिक्तियों का संभावित राउंड शेड्यूल जारी, महत्वपूर्ण तिथियां यहां देखें। चिकित्सा शिक्षा एवं अनुसंधान निदेशालय डीएमईआर चेन्नई ने MBBS BDS डिग्री पाठ्यक्रमों में प्रवेश के लिए तमिलनाडु NEET यूजी काउंसलिंग 2024 स्त्रे वैकेंसी राउंड के लिए एक संभावित कार्यक्रम जारी किया है। कार्यक्रम के अनुसार पंजीकरण प्रक्रिया 25 अक्टूबर से शुरू होगी और 28 अक्टूबर 2024 को समाप्त होगी। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार पंजीकरण प्रक्रिया को पूरा करने के लिए आधिकारिक वेबसाइट tnmedicalselection.net पर जा सकते हैं। तमिलनाडु NEET यूजी काउंसलिंग 2024 रिक्तियों का शेड्यूल, महत्वपूर्ण तिथियां, घटनाक्रम, खजूर पंजीकरण, विकल्प भरना और लॉक करना। 25 अक्टूबर से 28 अक्टूबर 2024 सीट आवंटन की प्रक्रिया। 29 अक्टूबर 2024 परिणाम की घोषणा। 29 अक्टूबर 2024 अनंतिम आवंटन परिणाम डाउनलोड करना। 29 अक्टूबर से 5 नवंबर 2024 तक Reporting की अंतिम तिथि 5 नवंबर 2024 तक। दी गई जानकारी के अनुसार केवल वे उम्मीदवार ही इस ऑनलाइन काउंसलिंग में भाग लेने के पात्र हैं जिनके पास अखिल भारतीय कोटा या राज्य कोटा में कोई MBBS BDS सीट नहीं है। जो उम्मीदवार पहले ही अखिल भारतीय या राज्य कोटा के माध्यम से MBBS BDS सीटों में शामिल हो चुके हैं वे पात्र नहीं हैं। इसके अतिरिक्त जो उम्मीदवार तमिलनाडु राज्य काउंसलिंग round 3 के माध्यम से आवंटित सीटों में शामिल नहीं हुए वे भी इस काउंसलिंग में भाग लेने के लिए पात्र नहीं हैं। NEET यूजी काउंसलिंग 2024 स्ट्रे राउंड चॉइस फिलिंग कल mcc.nic.in पर समाप्त होगी। सीट अलॉटमेंट रिजल्ट की तारीख देखें द्वारा एचटी शिक्षा डेस्क दोस्त द्वारा संपादित पापड़ी चंदा 25 अक्टूबर 2024 दो six forty two P M I S T NEET UG counselling 2024 stray round choice filling कल 26 अक्टूबर 2024 को समाप्त हो रही है। सीट आवंटन परिणाम तिथि देखें। मेडिकल काउंसलिंग कमेटी एमसीसी 26 अक्टूबर 2024 को NEET UG counselling 2024 stray round choice filling को समाप्त कर देगी। जिन उम्मीदवारों ने अभी भी अपनी पसंद नहीं भरी है वे इसे एमसीसी की आधिकारिक वेबसाइट N I C dot in के माध्यम से कर सकते हैं। चॉइस लॉकिंग सुविधा आज 25 अक्टूबर 2024 को शाम 4 बजे शुरू हुई और 26 अक्टूबर 2024 को सुबह 8 बजे बंद हो जाएगी। स्नातक सीटों के लिए यह काउंसलिंग का अंतिम दौर है। जो अभ्यर्थी विकल्प भरना और उसे लॉक करना चाहते हैं, वे नीचे दिए गए चरणों का पालन कर सकते हैं। एमसीसी की आधिकारिक वेबसाइट mcc.nic.in पर जाएं, पंजीकरण लिंक पर क्लिक करें और लॉगिन विवरण दर्ज करें। ऐसा करने पर विकल्प भरने का पेज खुल जाएगा। विकल्प भरें और इसे लॉक करें। पृष्ठ को डाउनलोड करें और आगे की आवश्यकता के लिए उसकी हार्ड कॉपी अपने पास रखें। या क्या किस क्या मेरा आधिकारिक कार्यक्रम के अनुसार सीट आवंटन की प्रक्रिया 26 अक्टूबर से 28 अक्टूबर 2024 तक की जाएगी। स्ट्रे राउंड सीट आवंटन परिणाम 29 अक्टूबर 2024 को घोषित किया जाएगा। सीट पाने वाले अभ्यर्थी 30 अक्टूबर से 5 नवंबर 2024 तक आवंटित कॉलेजों में रिपोर्ट कर सकते हैं। स्ट्रे वैकेंसी राउंड में अपनी आवंटित सीट पर शामिल न होने वाले उम्मीदवारों की सुरक्षा जमा राशि जब्त कर ली जाएगी और ऐसे उम्मीदवारों को अगले साल NEET परीक्षा देने से वंचित कर दिया जाएगा। एमसीसी द्वारा आयोजित round 3 के शामिल हुए उम्मीदवारों का डेटा राज्य परामर्श अधिकारियों के साथ साझा किया जाएगा और ऐसे उम्मीदवारों को राज्य कोटा काउंसलिंग में प्रवेश लेने से वंचित कर दिया जाएगा। अधिक संबंधित जानकारी के लिए उम्मीदवार एमसीसी की आधिकारिक वेबसाइट देख सकते हैं। हिमाचल प्रदेश में 85% राज्य कोटा MBBS BDS प्रवेश के लिए आवेदन करने वाले छात्रों के लिए एचपी NEET स्त्रे राउंड मेरिट सूची पीडीएफ 2024 अब आधिकारिक वेबसाइट muhp.ac.in पर उपलब्ध है। Atal medical and research university AMRU Himachal Pradesh ने आधिकारिक वेबसाइट पर स्ट्रे राउंड काउंसलिंग प्रक्रिया के लिए HP NEET UG merit list 2024 जारी कर दी है। जिन छात्रों ने स्ट्रे राउंड एडमिशन प्रक्रिया के दौरान हिमाचल प्रदेश में 85% राज्य कोटे के MBBS BDS एडमिशन के लिए आवेदन किया है, वे Himachal Pradesh NEET UG merit list PDF 2024 को चेक और डाउनलोड कर सकते हैं और क्वालिफाइंग स्टेटस की जांच कर सकते हैं। जिन छात्रों ने एचपी NEET यूजी स्ट्रे राउंड काउंसलिंग प्रक्रिया में भाग लिया है, वे अमरू U H P dot A C dot in से समग्र मेरिट सूची पीडीएफ चेक और डाउनलोड कर सकते हैं। हालांकि पीडीएफ डाउनलोड करने का सीधा लिंक भी संदर्भ के लिए यहां दिया गया है। हिमाचल प्रदेश NEET counselling 2024 के लिए आवश्यक दस्तावेज। हिमाचल प्रदेश MBBS BDS counselling के लिए निम्नलिखित दस्तावेज आवश्यक हैं। NEET यूजी एडमिट कार्ड 2024, कक्षा 10 और 12 की मार्कशीट, अधिवास प्रमाण पत्र, NEET यूजी स्कोर कार्ड 2024, चरित्र प्रमाण पत्र, प्राधिकारियों द्वारा अपेक्षित कोई अन्य दस्तावेज।
अधिकारियों ने अधिसूचित किया है कि योग्य उम्मीदवारों के लिए HP NEET UG stray round choice filling शुरू हो गई है और यह 27 अक्टूबर 2024 तक जारी रहेगी। हालांकि छात्रों को सुझाव दिया जाता है कि वे HP NEET UG stray round choice filling की अंतिम तिथि 2024 का इंतजार न करें और अंतिम समय में होने वाली विसंगतियों से बचने के लिए जल्द से जल्द आवेदन करें। जिन छात्रों का नाम एचपी NEET सीट आवंटन परिणाम 2024 में आया है, उन्हें प्रवेश औपचारिकताओं को पूरा करने के लिए आवंटित संस्थान में जाना होगा। उस अवधि के दौरान छात्रों को प्रवेश प्रक्रिया को पूरा करने के लिए उपर्युक्त दस्तावेज अपने साथ ले जाने होंगे।
आवाज़ दे।